तो एक नया अपडेट Samba जिला से सामने आ रहा है। एक और कोरोना वायरस का पॉजिटिव मामला Samba जिला में कंफर्म हो चुका है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि लगातार जिस तरह से हम कल भी आपको अपडेट कर रहे थे कि Samba जिला में पिछले तीन से चार दिन में लगातार कई सारे पॉजिटिव केसेस जो वो सामने आए हैं और इसमें कुछ रिकवरीज भी हुई थी। लेकिन आज का दिन एक बार फिर से जो शुरू हुआ है उसमें Samba जिला से एक और पॉजिटिव मामला कोरोना वायरस का पाया गया है। और उसमें मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो व्यक्ति पॉजिटिव पाया गया है ये Samba जिला के रामगढ़ इलाके का गांव हीराचक वहां का रहने वाला है। और इसकी ट्रैवल हिस्ट्री कुछ अलग तरीके की बताई जा रही है, क्योंकि मैं बता दूं कि ये पेशे से ड्राइवर है। और ये भी बताया जा रहा है कि जिस तरह से प्रवासी मजदूर लगातार पिछले कई दिनों से अपने अपने घरों की ओर रुख कर रहे थे, तो उसमें इस व्यक्ति की बात करें तो ये भी बस लेके बिहार गया था। बिहार से ये 21 तारीख को वापस आता है लेबर जो प्रवासी मजदूर हैं उन्हें बिहार में छोड़कर। उसके बाद ये भी बताया जा रहा है कि ये एक ट्रैवल एजेंसी के साथ जुड़ा हुआ था और ट्रैवल एजेंसी के साथ जुड़ने के बाद कई सारी अलग-अलग ये गाड़ियां भी चलाता रहा है। उसके बाद ये भी बताया जा रहा है कि जो Samba का ठंडी खूही इलाका है, यहाँ पर सबसे बड़ा क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया है, वहाँ पर भी इनकी जो एजेंसी की गाड़ी है वो अटैच थी और ये व्यक्ति बस लेकर ठंडी खूही क्वारंटाइन सेंटर में भी पहुंचा और वहां से कुछ लोगों को उधमपुर पहुंचाने का जिम्मा भी इसी का था रेलवे स्टेशन पर। तो इसके बाद ये भी बताया जा रहा है कि जब ये 24 तारीख को ठंडी खूही इलाके से निकला उधमपुर के लिए, तो यहाँ टिकरी में जो क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया है वहाँ पर इसका जो सैंपल लिया गया और 24 तारीख को ये लेबर जो प्रवासी मजदूर थे उन्हें रेलवे स्टेशन उधमपुर पर छोड़कर वापस आ जाता है और 25 तारीख ये घर आ चुका है वापस उधमपुर से वापस आकर। और ये भी बताया गया है कि 25 तारीख को ये एक बार फिर से वापस जाता है मजदूरों को उधमपुर छोड़ने के लिए। लेकिन आज सुबह इनको फोन आता है कि फलाना व्यक्ति ये पॉजिटिव पाया जाता है कोरोना वायरस से। तो उसी के चलते सीएमओ ऑफिस Samba की बात करें तो वहां पर भी इसको लेकर जो है वो इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी थी और थोड़ी देर पहले ही ये कंफर्म हो चुका है कि ये Samba जिला से ही बिलोंग करता है व्यक्ति और ये रामगढ़ के हीराचक का रहने वाला है। और इसकी ट्रैवल हिस्ट्री बताई जा रही है कि ये एक ड्राइवर था और ये जो प्रवासी मजदूर थे उन्हें ठंडी खूही से उधमपुर लेकर गया था रेलवे स्टेशन पर, लेकिन टिकरी में इसका सैंपल लिया गया, रैंडमली सैंपल लिया गया और सैंपल की रिपोर्ट आज पॉजिटिव आती है। लेकिन अब चिंता का विषय इसमें यह बना है कि जिस तरह से बताया जा रहा है कि ये 24 तारीख को ही मजदूरों को छोड़कर घर वापस आ चुका था अपने जो रामगढ़ इलाके का इसका जो हीराचक गांव है, तो वहां पर घर आने के बाद ये अपने घर वालों के बीच में रहा और कई लोग इसके संपर्क में आए होंगे। तो उसी को लेकर जब ये अभी थोड़ी देर पहले कंफर्म हुआ कि ये पॉजिटिव पाया गया है, तो उसी के चलते प्रशासन ने बड़े स्तर पर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग शुरू कर दी है इस पूरे इलाके में, क्योंकि ये घर आया था व्यक्ति और घर आने के बाद ये 25 तारीख को फिर वापस चला जाता है। लेकिन इस व्यक्ति को जो यहाँ पर सैंपलिंग की गई थी, वहाँ पर जब उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो इस व्यक्ति को फ़ोन आता है कि आपका टेस्ट पॉजिटिव आया है। तो उसी के बाद जो उधमपुर प्रशासन है, उधमपुर प्रशासन ने जिला प्रशासन सांबा के साथ टाई अप किया कि इस नाम का व्यक्ति जो कि Samba जिला से बिलोंग करता है, तो उसी को लेकर जब प्रशासन Samba ने भी आगे इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो उसमें पाया गया कि ये व्यक्ति जो हीराचक रामगढ़ सब सेक्टर का रहने वाला है और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग उसी के चलते बड़े पैमाने पर शुरू कर दी और अब इस व्यक्ति को आइसोलेशन में भेज दिया गया है। फिलहाल अभी इसको कोविड हॉस्पिटल घगवाल में शिफ्ट किया गया है और अगर अब ये देखा जाएगा कि कितनी जल्दी इसे जम्मू के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज या सीडी हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाता है। तो अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर Samba जिला में टोटल टैली आपको पॉजिटिव केसेस की बताएं तो अब 20 एक बार फिर से पहुंच गई है और 10 की इसमें अभी तक रिकवरी हुई। केसेस जो वो कोरोना वायरस के पॉजिटिव आए हैं जिला Samba से, जिसमें 20 अभी एक्टिव हैं और 10 की रिकवरी हो चुकी है। लेकिन इस व्यक्ति की बात करें जो आज पॉजिटिव पाया गया है, तो इनके घर वालों के भी सैंपल्स जो है वो लेना शुरू कर दिया है प्रशासन ने अभी थोड़ी देर पहले, और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी बड़े पैमाने पर की जा रही है। ये थोड़ी सी राहत हो सकती थी क्योंकि जिस तरह से बताया जा रहा है कि ये इसकी थोड़ी सी ट्रैवल हिस्ट्री बिहार से भी बताई जा रही है, फिर ये उधमपुर तक गया है और ना तो ये क्वारंटाइन सेंटर में मौजूद था और ये घर पर आ चुका है एक दिन। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर ये घर पर आया है तो घर वाले भी इसके संपर्क में आए हैं, उसी के चलते एक रिस्क जो है वो क्रिएट हो चुका है और अब शायद इस हीराचक इलाके को कंटेनमेंट जोन घोषित किया जा सकता है प्रशासन द्वारा। इसके लिए हमें इंतज़ार करना होगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो संकेत मिल रहे हैं कि ये घर पर आया था और घर आने का मकसद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको लेकर अब प्रशासन गंभीर होगा और इस पूरे इलाके को कंटेनमेंट जोन घोषित किया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं ये चिंताएं अब बढ़ बढ़ चुकी हैं एक बार फिर से। एक ही केस पॉजिटिव आया है, लेकिन इसके संपर्क में कितने लोग होंगे ये अब थोड़ा सा मुश्किल होता दिख रहा है। प्रशासन के लिए एक बड़ा चैलेंज है। मैं पहले दिन से आपको बता रहा था कि प्रशासन के लिए बड़ी चुनौती लगातार यही है कि जो व्यक्ति पॉजिटिव आता है उसकी आगे कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग किस तरह से की जाए, ये एक बड़ा चैलेंज होता है प्रशासन के लिए। तो इसके लिए प्रशासन ने इसकी जो सैंपलिंग बाकी फैमिली मेंबर्स की भी करना शुरू कर दी है और उसी के साथ साथ कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी शुरू कर दी है और अब इसे आइसोलेशन में इस व्यक्ति को भेज दिया है। लेकिन हम भी इस व्यक्ति के जल्द ठीक होने की कामना करते हैं और ये व्यक्ति जल्द रिकवर होकर घर पर आए, इसी की हम कामना करते हैं। और मैं आपको बता दूं एक बार फिर से जाते जाते कि जो Active Cases है Samba जिला में वो भी बीस हो चुके हैं और उसी के चलते दस लोगों की रिकवरी भी हुई है और पूरी तरह से वो दस लोग रिकवर होकर अपने घरों पर आ चुके हैं। तो ये था अभी तक का अपडेट कि Samba जिला से एक और पॉजिटिव मामला सामने आता है। फिलहाल के लिए ऋषि खजूरिया, JK Media के लिए।